तो आगे आप लोग तो इंतजार किस बात का शुरू करते हैं इस मेने लॉंच ओने वाले गैजट्स और स्मार्टफोन की रिष्ट तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पहले प्रड़क्ट की आसुस 8Z यहां मुझे पता है मैंने पिछले मीने भी बोला था लॉंच ओने वाला भई कंपनी ने अनॉंच कर दिया था लेकिन क्या वाग कुछ रिजन्स की वज़ा से कंपनी ने अपना लॉंच कैंसल कर दिया है इन सब्सक्राइब के साथ लॉंच होने वाला फ्लैक्शिप काइंड फ्लैक्शिप काइंड अफ क्या एक्ट्वल फ्लैक्शिप किलर है वह 4,000-5,000 mAh बैटरी के साथ लॉंच होगा काफी एच्छा track recorder रहा है एसुस का पहले के phones में जो एसुस की 7 था जो सीरीज इनकी जैनफ फॉन लेना है तो त्यार रही है तो नेक्स्ट बात करते हैं बीड्स की बीड्स की स्टूडियो बड्स लाँच हो गए इंटरनेशनली लाँच हो चुके हैं अमेजिंग प्रैक्टिकल डिजाइन नंका काफी इमेजिंग डिजाइन किया गया उनको मैं फोटोस गरह डाल गई इसको काफी प्रैक्टिकल डिजाइन फोड़ा लगेगा पहले पहले आपको लेकिन प्रैक्टिकल डिजाइन इंडिया में भी लाँच हो सकते हैं इसी मीन में 16000 की अरांट की प्राइसिंग पर 15-16000 की प्राइसिंग पर इसब जो एंडरोइट के साथ भी फुली कंप के साथ लाँच होंगे और 5000 अरांड की बैटरी हमें देखनों के मिलेगी बाकी स्पेक्स फोन आने पर पता चली जाएगी हमको अब ओपर होगे तो पोको की बात कर लेते हैं पोको का एफ त्री जीटी लॉंच हो रहा है जियां रियल मी का जीडी आप पोको एफ-3 काफी अब फोन आएगा तो पता चलेगा कितने रोकेट उड़ रहे है या फोन ही उड़ रहा है तो जल्दी एक option आप लोगों के लिए आ रहा है इसी मीने कोको एफ-3 के नाम से इंडिया में और उसके बाद लॉंच हो रहा है मार्केट में चुडू हो जाए पहले लॉंच हो च उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं Samsung अगर आपको ब्रेंटिट फोन लेने है उपपर उपपर छोड़ो तो Samsung भी लेके आ रहे है अपने नए दो मिद रेंज फोन F22 और A22, A22 ऑबसली मार्केट में होगा और F22 ऑनलाइन मिलेगा आपको लेकिन आजकल ऑनलाइन वाले आपको पता है कहा चल रहा है तो काफी अच्छा डिजाइन की उमीद है और 4000-5000 mAh बैटरी के साथ समसंग भी कुछ ज्यादा ही फोन से लॉंच करने लग गया इसे पोपो भी वो शामी से कॉंपिटिशन के लिए जुरूरत नहीं है वैसे चलो खैर मिड रेंज में वो अलग तरीके से काम करते हैं समसंग और फ्लैक्शिप में अलग तरीके से सो एनिवे नेक्स्ट अगर बात की जाए तो मट्रोला की तरफ से अगर आप एक एड़ फ्री यू आइवाला अंड्रोइड वाला फोन चाहिए तो मट्रोला आपके लिए लेकर आ रहा है एच सीरीज है अपकी जो फ्लैक्शिप काइंड ओफ सीरीज है एच सीरीज में स्म मिलता ही है हमें जो पूरा आपको मिलेगा अगर आपको चाहिए जो आइथिंग काफी एच्छ एक्सपीरेंस होता है पस फोन का साइज थोड़ा अगर मोट्रोला कम रखे ना क्योंकि बहुत सारे लोगों को कॉंपक्ट फोन भी चाहिए होते और मोट्रोला 6-7 इंच से न आपको पता है एक प्रीमियम ब्रैंड एपल बीड्स के साथ कॉंपेटिशन करता हूं काफी अच्छे रिपोर्ट्स भी रिव्यूज भी आ रहें इंटरनेशनल मार्केट से इनके सो इंडिया में भी लांच हो सकते हैं इसी मीने में उसके बाद माइक्रोमेक्स की बात कर गया है और उमारे लेकर आ रहा है 2B 2C इन 2B 2C पता स्था नहीं क्या इमिंग स्टी में की सो प्धिस जयादा ही प्रलच कर रहें और यह ज़ ज्यादा हैं दो फॉंस लॉंच होआ है मेक इंडिया प्लैंट किते हैं तो देखते हैं क्या हाँता है अभी तक तो कुछ हुआ नहीं लेकिन hope for the best next अगर बात की जाए तो इन्फीनिक्स और टेक्नो जैसे ब्रैंड ब्रैंड तो है जब आएगी मैं आप लोगों को बताई दूंगा इसके बार में अभी छोड़ी दो बात चाहिए तो नीचे कमेंट का नाम भी भाय कर लेंगे ले आएंगे XM4 फ्लैक्शिफ बड़ सोनी के तरफ से आ रहे हैं वह भी 20-25,000 प्राइस रेंज के साथ ही लॉंच हो सकते है नीचे कमेंटर कर लसा ठाहिए अगर अच्छे से इस महन की ब्सक्राइब में लेकिन अभी आप कोorith लेखने को मिलेगी विडियो ब्रपास करऊंसी वीडियों क्यानस करो एक आप लेसे इक सब्सक्राइब्स ब्सक्रातों मिलते है तब नेक्स्ट वीडियों में अब तक र